हलो दूस्तों मैं सतियन कुमार सील वैरियर चैनल में आप सब को स्वागत करता हूं दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे थे होंगे तो दोस्तों हम हाइडोलिक और हाइडोलिक मसीन का अश्टेडी कर रहे हैं यह थर्ड सेमेश्टर का एक मोस्ट करेंगे लेशन नंबर तीन का नाम है हाइडो इस्टेटिक प्रेशर और यह इसका कुल लेक्चर नंबर छे है और लेशन नंबर तीन का पहला लेक्चर है तो इस लेक्चर में हम दोस्तों संपूर दाब टोटल प्रेशर क्या होता है इसके बारे में जानेंगे फिर दूस तीसरा टॉपिक हम जानेंगे द्रव के अंदर दाब तथा गहराई में संबंद प्रेशर इन लिक्विड और लिलेशन बिट्वीन प्रेशर और डब तो यह तीन टॉपिक दोस्तों हम इस लिक्चर में जानेंगे तो पहले पहले टॉपिक क्या संपूर दाब टोटल है क्योंकि द्रव के अंदर दाब तथा गहराई में संबंद यह टॉपिक बहुत इंपॉर्टन है तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं सबसे पहले संपूर दाब टोटल प्रेशर क्या होता है इसके बारे में जानते हैं तो दोस्तों लेशन नंबर तीन द्रव इस्टेटिकी दाब हाइडो इस्टेटिक प्रेशर इसके बारे में आज पढ़ेंगे दोस्तों तो दोस्तों इसका सबसे पहला टॉपिक है संपूर दाब टोटल प्रेशर क्या होता है इसके बारे में जानते हैं नाम से ही पता होता है संपूर बनलब कुल यानि पूरा जितना होता है उ किसी तरल दौरा किसी सतह पर लगाया गया कुल बल उस तरल का सतह पर संपूर दाब टोटल प्रेशर कहलाता है इसको समझते हैं दोस्तों किसी तरल दौरा किसी सतह पर किसी कोई भी एक कंटेनर है या फिर कोई भी पात्र है उस पर जो भी तरल है उस तरल दौरा उसके सतह प तो इसको समझते हैं किसी तरल दोरा किसी सतह पर लगाया गया कुल बल मतलब जो भी लिक्वेड द्रौ है उसके दोरा जो भी उस सतह पर बल लगाया जाता है उस तरल का सतह पर संपूर दाब टोटल प्रेसर कहलाता है यह बल सतह के लंबवत कार करता है जो बल होता है लिक्विड का द्रौ का वह सतह के लंबवत कार करता है यह संपीडन कंप्रेसु प्रकिर्ती का होता है फिर है कुल दाब को पी से प्रदर्शित करते हैं दोस्तों कुल दाब को P से प्रदासित करते हैं संपूर दाब P की एकाई SI पराली इंटरनेशनल सिस्टम पराली में इसका मात्रक Newton होता है तो दोस्तों संपूर दाब क्या होता है इसके बारे में आपको हम समझा रहे हैं संपूर दाब क्या होता है किसी तरल द्वारा किसी सतह पर संपूर दाब किसी तरल द्वारा किसी सतह पर लगाया गया कुल बल उस सतह का संपूर दाब कहलाता है टोटल प्रेसर कहलाता है तो टोटल प्रेसर को किसे परदसित करते हैं टोटल प्रेसर को P से परदसित करते हैं इसका मात्रक क्या होता है इसका मात्रक Newton होता है और यह कौन सहावल है यह बल सतह के लंबवद सरफिस के लंबवद कार करता है और या संपीडन कंप्रेसिव प्रकृति का होता है उमेद करते हैं आपको संपूर दाब टोटल प्रेसर क्या होता है समद में आ गया होगा दोस्तो अब हम अगला टॉपिक के बाद में बात करेंगे दोस्तो दोस्तों अब हमारा अगला टॉपिक है दाब तीरुता या भी दाब प्रेसर इंटेंसिटी और प्रेसर क्या होता है इसके बारे में जानते हैं इसके पहले टॉपिंग में जाना है संपूर दाब टोटल प्रेशर क्या होता है टोटल प्रेशर में क्या होता है किसी तरल के किसी सता पर उसमें तरल दौरा जो लगाया जाता है संपूर बल वही सता का संपूर दाब टोटल प्रेशर कहलाता है अब हम दानते हैं दाब तीरता या फिर दाफ प्रेसर Majupreme, प्रेसर किसी सत्य के 116 फल पर टरल दौरा लगने वाले बल को दाब तीरता या फिर आप स्पैसिक प्रेसर या फिर 113 पूर्ची सत्य कर दाब स्थामप में होत्तु संपूर दाब या फिर दाव प्रेसर इंटेंस्टी में क्या होता है सता कि एकाई छेत एकाई यह important है सबसे दोस्तों एकाई छेत रफल पर तरल दौरा लगने वाले बल को दाब तीरता या पेचिक दाब स्पेसिक प्रेसर या फिर एकाई दाब यूनिट प्रेसर कहते हैं बस दोस्तों इसमें क्या अंतर है इसमें होता एकाई छेट पर उसमें क्या होता है संपूर सतह पर उसमें क्या होता है संपूर सतह इसमें होता है कि एकाई छेट पर लगने स्फिक इस्पेशक POWण बाल को तीरता या पिया पेचिक स्पसिक Приसर इसका एक नाम है या फिर एकाहिए पReis कहें ये वी इसका फिर है इसे भी इसे पी से प्रदस्शित करते उसको भी पूस्मज कथे इसे कहीं कहीं आपको दिखता है इस माइल singular करते हैं माना किसी सता के सता का दाब का बल दाब का बल धर आप देखिए दोस्तों इसमें कहीं Present अलग-अलग करेगा कहीं पी करेगा तो सतह पर दाब पी बराबरे एफ अपान एफ होता है दोस्तों यह कहीं कहीं कैपटल पी देगा कहीं इसमाइल पी देगा तो आपकी जैसे मर्जी हमने पी से प्रदासित किया है और फोर्स को एफ से प्रदासित करता है कहीं आपको कैपटल पी भी दिखेगा तो एफ है तो नियूटन प्रतिम मीटर इसकुर होते हैं आप में दार किया होता है। इसे पी से प्रदर्शित करते हैं फिर हमने माना किसी सता के एच पर पुल दाप का बल एफ है तो उस सता पा दाप पी वराबरे एफ अपाने होगा इसका मात्ता न्यूटन पर्तिमीटर यह आपको कहीं अलग-अलग प्रजन कहया जाएगा आप उसको समझे हमने पी को ओड़ आसे किया पिरह इस आइप राली में दाव- तीरता का मात्रक इस रहा इंतरों सिस्टम में दाव- तीरता का यह फिश इन फिशल करत्व सब्क्रह्द में नाम हैं इसका मुंटन पर district यह पी ND । स्क्वाइर होता है या फिर सबसे इंपोर्टेंट पास्काल होता है आप सिधा सिधा बताइए कि दाब का मात्रक पास्काल होता है या फिर न्यूटन प्रती मेटर स्क्वाइर होता है इसे पी ए से प्रदसित करते हैं यह दोस्तों इंपोर्टेंट है इसे पी ए से प्रदसि हैं किगले सेंटीमेटर होता है दाइन नियुटन उसमें दानी सेंटीमेटर में चैन्ज होगत जाएगा और मेंें एक उपा February कुछ निमेरकल वायलू के लिए एक किलो पास्कल बरबरे 1000 न्यूटन प्रति मीटर स्कॉयर और एक बार बरबरे 100 किलो पास्कल या फिर 100 किलो पास्कल या फिर दोस्तों क्या होता है सब किलो पास्कल एक बार बरबरे 100 किलो पास्कल या फिर दस घाते 5 न्यूटन प्रति मीटर स्कॉयर होता है तो यह दोस्तों निमेरकल के दिरिश्टिक से बहुत महात्पूरा विश्कोष ध्यांदीजिये सीजियस में दाब तीरता कमात्यक 5.5 न्यूटन प्रति मीटर स्कॉयर है यह इंपॉर्टन नहीं अगर यह एक किलो पास्कल वराबरे 1000 न्यूटन प्रति मीटर स्कॉयर यह दोस्तों बढ़ता तो उमीद करते हैं आपको दोस्तों दो टॉपिक शंपूर दाव टूटल प् द्रव के अंदर दाब तथा गहराई में संबन तो इसको जानते हैं दोस्तों जब किसी तरल को बरतन में रखा जाता है तब यह बरतन की दिवारों पर दाब लगाता है कोई भी हम पानी लें या फिर लिक्विड लें उसको बरतन पर रखेंगे तो लिक्विड हमारा उस पात्र या फिर बरतन की दिवार पर दाब लगाता है यह तो सिंपल सी बात है आप भी इसको महसूस करते होंगे फिर का है अता सभी तरल अपने भार के कारण दाब लगाते हैं क्यों लगाते हैं क्योंकि कोई भी तरल होता है लिक्विड होता है उसके खुद के भार के कारण होता है अता द्रव के अंदर किसी बिंदू पर दाब उस बिंदू के ऊपर द्रव के भार के कारण होता है उस बिंदू के ऊपर द्रव के भार के कारण होता है यह था कुछ महत्पूर सब्द क्या कह रहे हैं सभी तरह अपने भार के कारण दाब लगाते हैं अताहत द्रव के अंदर किसी बिंदू पर दाब उस बिंदू के ऊपर द्रव के भार किसी कारण द्रव के भार के कारण होत एच पूचाई तक द्राव भरा है जिसका घनत जिसका घनत रो है और आप चिक हार डबलू तथा बेलन की तली का छेदरपल ए और गुत्ती तुरण जी है और दोस्तों घनत जी है तो द्राव के भार के कारण उसके भार के कुणा बल कूल भार डावलू क्या होगा उसका जो घनत कुल बल कal वही हैं यही कह रहा है कि कथ बंदू के कारण होता है जो 말 लगता है रोँ है और उपे चिक भाड डॉडू है वह अलम टिमाल डबलू तथा व्य लक्टं डबलू है और गर्ष। तवरण G हैं तो सभाव के कराण कि सभ और की सभ यह कटली पर लगाए गया बल्ल या भी कुल भाड штब्र डबलू हो लेकि रहे हैं Capital W to w mm into G हम सिधा जानते हैं भार बरब्र का होता है भार बरब्र दुर्मान गुरी गुरू तिरुंटुरां होता है तो Dalvar это M23ло हम क्या करेंगे हम जानते हैं क्या कि होता है गनत्य को रोख से प्रदस्षित करते हैं दरहमान निकाल लेक्त है निकाल लेक्त है इसको हटाइब लंभाई चोड़ाई गुड़े उंच हो गया तो एम बरबरे रो इंटू एंटू एंटू एच तो उम्मीद करते हैं आपको यहां तक समझ में हैं तो हम क्या करें दोस्तों द्रव के भार के करांत तलीप लगाए गया कुल भार या फिकुल बल क्योंकि हम जानते हैं जब कोई भी द्रव किसी सता पर लगेगा तो एक बल है और इसकी उचाही है तो हमारा आयतन वाईलों वरबरे क्या होता है लंबाय गुले चोड़ाई गुले उचाही तो लंबाय चोड़ाई एंट हो गया तो हम जो भखकुल भल कहें या फिकुल भार निकाल लेते हैं कैप्टल डब्र ल बरबरे एम के रस्थान पे किसके अ स्थान पे रो इंटूए इंटू ही जी वाला ये ये समेह करन एक हमने माल लिया दोस्तो आप देखते हैं ब्रतन की तली पर कुल कुल क्या निकाला की ड्रव के कारण कुल भार या प лет कुल बल निकाला तो आब हम निकाने ब्रतं के तली पर कुल दाब टोटल प्रेसर कितना लगेगा तो वही हम जानते हैं कोई अन तो है नहीं जितना वो द्रव के कारण लगेगा वही उसका वो डाब बन जाएगा तो पी वरबरेट डबलू कैसे हुआ दोस्तों माल लीजिए ये कहरा हैं कि एक कोई कंटेनर है या फिर कोई एक पा गात्र में पहले द्रव के कारण जो भी द्रव डाला उसके कारण किहना प्रेसर राएगा उसका हमने लेकर निकाला फिर उस तली प्र लिए जितना पहतली ट्रवो च पीह तो र्ध मि लगे तो द्रव का भार यह एम पूसें पढासित हो आप करेंगे यहां डम उसका कुल दाब बराबर होगा या फिर यहां डभ यह लिखे या फिर लिखे या फिर यीव बराबर है और एरिया यह हमारा तो पी बराबरे समी करण एक से हमने क्या रहा डबलू बराबरे यहां लिख रहे हैं डबलू बराबरे रो इंटू एंटू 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 जी तो यह हमने रख दिया रो इंटू एंटू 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 जी ऐसे कट गया तो पी बराबरे यानि दाव तीरता या फ प्रेसर इंटेंसिटी बरबरे क्या हमारा रो इंटू जी इंटू एच यह सबसे इंपॉर्टन दोस्तों हमारा फार्मूला आ गया तो उमीद करते हैं आपको द्रव के अंदर दाप्धा गहराई में समझ यहां तक समझ में आ गया होगा दोस्तों सिफ हमने क्या किया है पहल होता है व्हां परहिे हमने क्या किया हिसं प्रव्चुलीच की जरूरत होती है प्रवां रहेगा नस्तें पर दोस्तों इंप्वार्टेंट फार्मूला तो अब इसके बारे में जानते और क्या हुआ दोस्तों हमारा पार्मूला चुका है क्या फार्मूला यहीं इंपर्टेंट फार्मूला पिसको भूल यह जाना फुर्मूला और पार्मूला आपको रच लीना तो इससे निस्कर्ष क्या निकलता है अताह निस्कर्ष पता चलता है कि द्रव के अंदर किसी बिंदू पर दाब तीरता दाब तीरता टोथ प्रेशर इंटेंसिटी द्रव के घनत को किसको परदाशित कते है रो गुरुति तुरन जी तता उस बिंदू की द्रव तल से गहरा होता है यह हमिने जो निकाला वही इडासिधाति होता है जितना अज्जादा प्रेसर होगा उतनी ज़्यादा हाइट हो बड़ेगा इस बिंदू की द्रव तल से हलाई के समानुपाती होता है यह हमने दो दो निसकर्श निकाला थीसरी इंपर से इंटेंसिटी उस तरल के आपे चिक भार आपे चिक भार को इसमाल डवलू तथा द्रव तल से गहराई एसके गुड़न फल के बराबर पूटता है फीवराबरे रो जी एज इस पर लट है तो पी लएज डबलू रबले हम जानकते हैं इसको लेशन नंबर के बराबर होता है तो यह था दोस्तों उमेद करते हैं आपको द्रव के अंदर दाप्त था गहराई में संबंद समंद में आ गया होगा हमने क्या-क्या निकाला फार्मूला निकाला फिर दूसरा में लगा पी बराबर डबलू इंटु एच डबलू क्या है इस पैसिक वेट ह या फिर आप एच्छी भार है और हमने दूसरा निसकर्ष निकाला फिव प्रपोस्नल टु एच यह तीन इंपॉर्टेंड निसकर्ष निकालें तो दोस्तों यह लेक्चर यहीं समाब करते हैं यदि यह लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो इस लेक्चर पर लाइक कर द झाला कर दीन